Hello student, I am today discuss about dysentery. ये एक टॉपिक है जो जीआईटी डिसऑर्डर से लिया गया है, Dysentery. और एक डायरियल डिजीज़ होती है Dysentery, अबाउट डायरिया जैसा होता है, लेकिन इसका जो प्रेजेंटेशन होता है वो डायरिया से थोड़ा सा अलग होता है। तो इसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे क्या होता है Dysentery. सबसे पहले हम इसकी कुछ डेफिनेशंस देख लेते हैं कि Dysentery को हम किस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, किस तरीके से जान सकते हैं। देखिए, Dysentery is diarrhoea, यानी सबसे पहले कहा गया है कि Dysentery एक डायरिया ही है, लेकिन इसका जो प्रेजेंटिंग है वो कैसे है, with loose frequent stool containing blood, यानी ऐसा स्टूल जो बहुत ही वाटरी टाइप का हो, लूज हो और साथ में ब्लड के कंटेन आ रहे हो, तो ऐसा स्टूल आ रहा है उसको हम Dysentery मान सकते हैं। अभी हम डिटेक्ट कैसे करेंगे उसको ये हम आगे जानेंगे, लेकिन उसको हम क्या मान सकते हैं, Dysentery मानेंगे। देखिए, डायरिया और Dysentery में अंतर यही है, यानी इसके अंदर जो कंटेन है वो कंटेन कम आता है, वाटर ज़्यादा आता है और साथ में ब्लड के भी कुछ कंटेन आते हैं। तो ऐसी कंडीशंस को हमने क्या बोला है, Dysentery. नेक्स्ट अगर मौसमी के अनुसार इसकी डेफिनेशंस देखी जाए तो उसके अंदर बोला गया कि an inflammation of the intestine, ऐसा कोई कोई भी इन्फ्लामेशन जो इंटेस्टाइन के अंदर होता हो, स्पेशली कोलोन के अंदर। ये कोलोन क्या होता है, देखिए कोलोन इंटेस्टाइन का स्ट्रक्चर है, आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ा होगा। जैसे अगर देखा जाए तो कुछ इस तरीके से हमारी इंटेस्टाइन होती है, लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है, और उसके अंदर जो ये स्ट्रक्चर बनी है, ये घूम के जो स्ट्रक्चर्स बनती है, इनको हम कोलोन बोलते हैं। तो स्पेशली कोलोन के अंदर क्या हुआ है, इन्फ्लामेशन हुआ है, या फिर किसी केमिकल के द्वारा इरिटेट किया गया है, या किसी बैक्टीरिया के द्वारा, प्रोटोजोआ के द्वारा, पैरासाइट के द्वारा, यानी किसी भी प्रकार से इन्फ्लामेशन हुआ है इंटेस्टाइन के अंदर, और उसकी वजह से, यानी इन्फ्लामेशन वाली कंडीशन की वजह से वहाँ से फ्रिक्वेंट बार बार स्टूल, लूज स्टूल पास हो रहा है, वाटरी स्टूल पास हो रहा है ब्लड के साथ में, ऐसी कंडीशन को हमने क्या बोला है, Dysentery. अगर देखा जाए कि इसके करेक्टर्स क्या है, तो करेक्टर्स भी इसके यही सेम है। जैसे ब्लड स्टूल, स्टूल कैसा आ रहा है, ब्लड के साथ में आ रहा है, और एब्डोमिनल पेन होगा, एब्डोमिनल पेन होगा। इसके अलावा क्या होगा, टिनिसम्स। टिनिसम्स माने होता है एक तरीके से जो मसल्स होता है, मसल्स के अंदर क्या आना, क्रैम्प्स आना, क्या कहलाता है, टिनिसम्स कहलाता है।
अगर इसकी ईटियोलॉजी की बात करें, कॉजेटिव इसका एजेंट जो होता है, बैक्टीरिया जो होते हैं, उनकी अगर हम बात करें तो एक तो सेगिला डिसेंट्राई हो गया, सेगिला फ्लेक्सनरी हो गया, सेगिला सोनेली हो गया। तो ये इसके पॉजिटिव एजेंट है। ये कौन है? पॉजिटिव एजेंट है। यहाँ पर जो बैक्टीरिया है उसका स्ट्रक्चर भी दिखाया गया है। देखिए ईटियोलॉजी की हम इसकी बात कर लेते हैं, किस प्रकार से काम करता है कोई भी एजेंट। तो सबसे पहले ए, कोई भी एजेंट है, जैसे लाइक that bacteria है, बैक्टीरिया जाएगा हमारी बॉडी के अंदर, क्या करेगा? एंट्री करेगा। कहाँ होके करेगा? माउथ के द्वारा उसने एंट्री की। एंट्री करने के बाद में कंटामिनेटेड जो फूड होता है जिसके अंदर और जो पानी होता है, फूड पानी हो गया है ना, फीकस हो गया, ये सब क्या करेगा, इसको कंटामिनेटेड करेगा। ये कोई भी ऐसे फैक्टर्स है जो कंटामिनेटेड फैक्टर्स है जिनको हम खा रहे हैं, है ना, तो ये हमको dysentery करेंगे। कैसे करेंगे? ये direct transmitted via oral faecal route. इसका अगर रूट देखा जाए तो ये डायरेक्ट ट्रांसमिटेड होंगे, यानी कोई भी कंटामिनेटेड फूड या वाटर हमने लिया है तो डायरेक्ट ट्रांसमिटेड होगा वो कौन से रूट के द्वारा? Oral faecal route. Oral faecal route क्यों कहा गया? क्योंकि इसमें फीकस की मात जो सबस्टेंस एक तरीके से बोल सकते हैं वो भी इंक्लूड होते हैं, है ना, इन्फेक्टेड फूड इंक्लूड होता है, इन्फेक्टेड वाटर इंक्लूड होता है। तो ऐसी कंडीशंस में ओरल फीकल रूट के द्वारा ये हमारे अंदर जा रहा है। कौन जा रहा है? बैक्टीरिया जा रहा है। जाने के बाद में ये क्या करेगा? मोस्टली ये जी infected to the children and food providers, यानी मोस्टली ये किसको, देखिए हम पीडियाट्रिक नर्सिंग पढ़ रहे हैं तो हमको पता होना चाहिए कि मोस्टली ये किसको इन्फेक्टेड कर रहा है, चिल्ड्रंस को, क्योंकि चिल्ड्रंस के अंदर इम्यूनिटी कमज़ोर होती है, उनका इंटेस्टाइन जल्दी से इन्फेक्टेड हो जाता है, उन जल्दी से परफोरेट हो जाता है। बच्चों के अंदर, बच्चों के जो इन्फेक्टेड होने के चांस होते हैं वो ज़्यादा होते हैं। मेनली उनकी इम्यूनिटीज और कई और सारे एनवायरमेंटल फैक्टर्स, उनका फूड हैबिट, कई सारे उनकी क्या होती है समस्या होती है छोटे बच्चों की, तो वो जल्दी से इन्फेक्टेड हो जाते हैं। अगर देखा जाए कि वर्ल्ड वाइड ये यानी कहाँ कहाँ कैसे कैसे फैल सकता है, तो कुछ कंडीशन है। देखिए पूरे विश्व में ये होता है dysentery, ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ इंडिया में होगा, पूरे विश्व के अंदर हर कंट्री के अंदर dysentery मिलता है लगभग। नेक्स्ट अगर एपिडेमिक की बात करें इसकी कि ये कहाँ कहाँ है, तो देखिए पुअर कंट्रीज़ जो होती है उनमें ज़्यादा होता है। पुअर कंट्रीज़ का और dysentery का आपस में रिलेशन क्या है? देखिए पुअर कंट्रीज़ होगी तो हाइजीन मेंटेन नहीं होगी, और जब हाइजीन मेंटेन नहीं होगी तो कहीं ना कहीं वाटर है, फूड है, वो कंटामिनेटेड लिया जाएगा, बच्चों को दिया जाएगा, इसलिए ऐसा हो सकता है। मेनली हाईली पॉपुलेशंस वाली कंट्री है, लाइक that China हो गया, इंडिया हो गया, ये हाईली पॉपुलेशंस वाली कंट्री है, इनके अंदर भी क्या होगा, हाइजीन मेंटेन नहीं हो पाएगी और इसको जो बैक्टीरिया है उसका ट्रांसमिटेड होने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। क्राउडेड वाला एरिया है, वही पॉपुलेशन से रिलेटेड क्राउडेड जहाँ ज़्यादा भीड़ होती है, वर्ल्ड वार वाली कंडीशन है, वर्ल्ड वार हो रहा है वहाँ पे एक ही जगह खाना बन रहा है, वहीं पर छोटे बच्चे जो क्या बोलते हैं ये सेलेक्ट्रिक होम होती है उनमें रहते हैं, उनको खाना मिलता है, तो कहाँ उनका कोई हाइजीन मेंटेन नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से ये कंडीशंस यानी सैलेज वाली कंडीशंस होने की ज़्यादा संभावना होती है। डिजास्टर आया कहीं पे, बाढ़ भूकंप ऐसा हुआ है, है ना, तो ऐसी सिचुएशंस होती है वहाँ पर ऐसा इन्फेक्शन फैलने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, क्योंकि इसका रूट भी ओरल फीकल रूट है, कोई भी फूड वाटर कुछ भी कंटामिनेटेड मिलेगा इसका फैलने के चांस ज़्यादा हो जाते हैं। वापस से एक बार फिर समझ लेते हैं कि common case infected to the childrens, अभी मैं समझाया था कि बच्चों में क्यों ज़्यादा होता है। नेक्स्ट इसका विंडो पीरियड देखें कि हमने आज कंटामिनेटेड फूड खाया है या आज हमने कंटामिनेटेड वाटर लिया है तो उसके कितने दिन बाद ये dysentery कर देगा, यानी डायरिया वाली कंडीशंस दिखने लगेगी या बच्चों को डायरिया हो जाएगा। तो इसका विंडो पीरियड है एक से चार दिन, यानी आज लिया है तो आज आज भी हो सकता है और आज से चार दिन पाँच दिन के बीच में हो सकता है, यानी बहुत ही शॉर्ट टाइम में ये इन्फेक्टेड करता है, बहुत ही शॉर्ट टाइम में क्या करता है ये इन्फेक्टेड करता है। Next, period of infected is from the first expose until to more bacteria detection in the faeces. देखिए अगर हम इसका जब जांच कराएंगे तो हमको जो हमारा फीकस है उसके अंदर, यानी जो बच्चे का फीकस है उसके अंदर हम क्या डिटेक्ट करेंगे, सेजिला डिटेक्शंस करेंगे, ठीक है, फर्स्ट एक्सपोज के बाद में, ऐसा नहीं कि आज हुआ है आज ही हम डिटेक्ट कर लेंगे, फर्स्ट एक्सपोज के बाद में। Sign of diarrhoea is the active time TB infected. अगर इसका साइन देखा जाए तो डायरिया ही इसका साइन है, डायरिया जैसा। देखिए एक बार फिर से कुछ बातों को हम अंडरलाइन कर लेते हैं। कंटामिनेटेड फूड के द्वारा होता है, H two O two I infected है ना, पानी के द्वारा होता है, इन्फेक्टेड फिकस के द्वारा होता है। बैक्टीरिया की बात करें तो बैक्टीरिया कौन सा होता है, Shigella enter to the gut, gut माने इंटेस्टाइन होती है। ग्रोथ करता है ये स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, ग्रोथ कहाँ करता है, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। उसके बाद कहाँ जाएगा, कॉलोन में जाएगा, है ना, कॉलोन में जाएगा, वहाँ की जो इपिथेलियम होती है, इपिथेलियम अंदर की जो लेयर होती है, इपिथेलियम जो म्यूकोसा होती है, है ना, यहाँ पर इपिथेलियम कई प्रकार की होती है, तो यहाँ पर इपिथेलियम जो पाई जाती है उसको क्या करेगा ये, इन्फेक्टेड करे, इन्फेक्टेड करेगा, इन्फ्लांट करेगा और वहाँ पर टॉक्सिन सिक्रेट करेगा। कोई भी बैक्टीरिया टॉक्सिन सिक्रेट करता है, मतलब जो बैक्टीरिया का एक तरीके से पॉइजन होता है उसको सिक्रेट करता है। उसके बाद में क्या होगा, जो कॉलोन है, कॉलोन की वाल है, दीवार है, एपिथेलियम है, उसको वो नेक्रो, उसका नेक्रोसिस होगा। नेक्रोसिस होगा तो जो ब्रेक डाउन होगा, जो कॉलोन है उसकी दो दीवारें हैं, जैसे ये सपोज that ये कॉलोन है, इसके अंदर एपिथेलियम पाई जाती है अंदर की साइड में। एपिथेलियम हमारी बॉडी के अंदर कई प्रकार की पाई जाती है, मैं पहले बता चुका हूँ, इसलिए एपिथेलियम के बारे में डिस्कस नहीं करूँगा। तो यहाँ पे अंदर जो एपिथेलियम पाई जाएगी तो बैक्टीरिया यहाँ जाएगा, बैक्टीरिया जाने के बाद में क्या करेगा, यहाँ पर अपना कॉलोनी बनाएगा। कॉलोनी बनाने के बाद में इसको दीवार को क्या करेगा, ये रप्चर करेगा, इन्फेक्टेड करेगा, इन्फ्लांट करेगा। यहाँ के सेल्स टिश्यूज़ को ये क्या करेगा, नेक्रोसिस करेगा। जब ये नेक्रोसिस होने लगेगी, जब अंदर की एपिथेलियम नेक्रोसिस हो जाएगी तो अंदर जो अदर लेयर है, मसल्स लेयर है, जैसे म्यूकस वाली लेयर जब ख़त्म हो जाएगी आपकी एपिथेलियम लेयर के अंदर भी आपका ख़त्म हो गया है, तो अंदर की जो लेयर है, जो मसल्स की लेयर है, जहाँ पर ब्लड सप्लाई है, जहाँ पर रिच अमाउंट में वाटर है, वहाँ क्या होगा, वहाँ तक ये इन्फेक्शन पहुँचेगा और वहाँ से धीरे धीरे, अभी मैं आगे आपको समझाऊंगा। जैसे ये इंटेस्टाइन है, एक बार फिर से हम बनाएंगे, ये लार्ज इंटेस्टाइन है, है ना, यहाँ की दी, ये यहाँ की दीवारें ख़त्म हो गई, एपिथेलियम ख़त्म हो गई, तो यहाँ से ब्लड वाटर धीरे धीरे ऐसे गिरने लगेगा, ऐसे क्या होने लगेगा, गिरने लगेगा। कलर चेंज करके बताते हैं, यहाँ से अंदर की साइड से वाटर ब्लड इस तरीके से गिरने लगेगा। गिर के क्या होगा, ये सब पास होगा, यानी लूज फिकस बनेगा, है ना, स्टूल बनेगा। और कैसा बनेगा, वाटरी बनेगा और ब्लड बनेगा। कैसे गिरेगा, एक बार फिर से मैं यहाँ समझाना चाहूँगा कि ये हमारा लार्ज या कॉलोन है कोई लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर, इसकी ये दीवार अभी इंटैक्ट है, ठीक है। अब जब इसकी अंदर की दीवार टूटेगी, जब इसकी अंदर की दीवार ये टूटेगी, नेक्रोसिस होगा, तो क्या होगा, यहाँ से वाटर और ब्लड इंटेस्टाइन के अंदर गिरने लगेगा, ड्रॉप आउट होने लगेगा। ड्रॉप आउट होगा तो ये सब बाहर बॉडी से बाहर निकलेगा, तो बॉडी से बाहर निकलेगा तो इसका प्रेजेंटेशन होगा वो कैसा होगा, वाटरी, कैसा होगा, वाटरी और साथ में क्या होगा, ब्लड। नेक्स्ट, अगर लंबे समय तक ऐसा होता रहा, लंबे समय तक ऐसा होता रहा तो एपिथेलियम सेल का जब ख़त्म हो जाएगी, हेमोरेज होगा, म्यूकस निकलेगा, प्लूरेंट है ना, ये सब होगा, और लास्ट एंड होगा कि अल्सर कोलोन अकर्स, यानी कोलोन के अंदर क्या बन जाएंगे, अल्सर्स बन जाएंगे।
मैनिफेस्टेशंस की हम बात कर लेते हैं, क्या मैनिफेस्टेशंस शो होंगे। अचानक से ऑनसेट होता है, है ना, हेडेक होता है। जब ये इन्फेक्शन होगा तो क्या होगा, हेडेक होने लगेगा, सिर दर्द हो सकता है, मेलाइस हो सकता है, यानी एक सेंसेशन होता है मेलाइस, घबराहट जैसा ही होता है। एनोरेक्टिक, भूख लगना कम, माइल्ड फीवर, हल्का सा बॉडी गर्म रहने लगेगा, अब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट रहने लगेगा। नॉर्मल और सीवियर दोनों प्रकार के पेन हो सकते हैं, सीवियर भी हो सकता है, नॉर्मल भी हो सकता है। ज़्यादातर जो पेन होता है इसमें नॉर्मली क्रैम्प के साथ होता है। किसके साथ होता है? क्रैम्प के साथ में होता है, यानी मसल्स के अंदर क्रैम्प आता है और उसके साथ में इसमें पेन होता है। कॉलिक पेन भी हो सकता है, यानी कोलोन के अंदर जो पेन होता है कॉलिक पेन होता है, एक अलग तरीके से पिन पॉइंट पेन होता है, यानी कि स्पेशल एरिया में पेन होता है। डायरिया की बात करें, चार से पाँच बार डायरिया जा सकता है फर्स्ट डे इन्फेक्टेड के, उसके बाद में इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ सकती है और इससे भी ज़्यादा बार जा सकता है। चार से पाँच बार फर्स्ट डे, उसके बाद में दस बारह बार भी बच्चा डायरिया जा सकता है। इसके अलावा वाटरी स्टूल होता है। कलर की बात करें तो ब्राउन येलो इस कलर का स्टूल होता है, है ना। स्टूल के अंदर स्टूल कम होता है, लेस स्टूल, स्टूल कम होता है और म्यूकस और ब्लड ज़्यादा होता है। मैंने अभी बताया था आपको कि इंटेस्टाइन का जो इंटरनल वाल है उसका नेक्रोसिस होगा, उसकी एपिथेलियम्स का नेक्रोसिस होगा, वहाँ की सेल्स होगी, रप्चर होगी, वहाँ से वाटर स्टूल निकलेगा, तो वहाँ से म्यूकस लेयर निकलेगी और वाटर निकलेगा और ब्लड निकलेगा। Diarrhoea will be continuous period of the time 150 to more. जैसे बच्चा पहले एक बार जाता था, अभी बच्चा कई बार जाने लगेगा। पहले के बजाय बच्चे का जो डायरिया जाने का टाइम पीरियड है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। टेनिसम्स मतलब होता है पेट के अंदर मसल्स के अंदर क्रैम्प आना। तो ये सारे प्रेजेंटेशन हमको देखने को मिलेंगे। डिटेक्शन की हम बात कर लेते हैं, कैसे हम डिटेक्ट करेंगे, यानी कैसे हम पहचानेंगे ये बच्चे को वही Dysentery हो सकता है। तो उसकी जनरल कंडीशंस हम देखेंगे, है ना, बच्चा कैसा दिख रहा है। जिस बच्चे को Dysentery हुआ है उस बच्चे को डिहाइड्रेशन भी होगा, क्योंकि वाटर लॉस हो रहा है। डिहाइड्रेशन होगा तो बच्चा कैसा दिखेगा, उसका फेशियल एक्सप्रेशन चेंज हो जाएगा, उसका स्किन एक्सप्रेशन चेंज हो जाएगा, उसका स्किन का जो एक तरीके से देखने का तरीका है, उसका कलर है, वो सब चेंज हो जाएगा। बच्चा लेथर्जी हो जाएगा, रेस्टलेस हो जाएगा, इरिटेबल हो जाएगा, अनकॉन्शियस भी हो सकता है। ये सब किसकी वजह से हो रहा है? डिहाइड्रेशन की वजह से। किसकी वजह से हो रहा है? डिहाइड्रेशन की वजह से। आई आई कैसी हो जाएगी, सिनकिन आई हो जाएगी, है ना, आई धस जाएगी पानी की कमी से। एबल टू ड्रिंक, बच्चे को प्यास लगेगी बार बार। पिंच द स्किन, स्किन को पिंच करने पर हमें पता लगा कि स्किन के अंदर से वाटर लॉस हो गया है, है ना। स्किन को पिंच करेंगे, जैसे हम हमारी स्किन को पिंच करते हैं नॉर्मली तो वापस नॉर्मल कंडीशन में आ जाती है, लेकिन यहाँ पर नॉर्मल कंडीशन में नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि उसके अंदर वाटर नहीं है। नेक्स्ट, जो स्टूल है उसके अंदर हमको ब्लड देखने को मिलेगा। नेक्स्ट हमारा इन्वेस्टिगेशन कराएंगे हम कि इसको कौन सा इन्फेक्शन हुआ है। ये सब था हमारा कि हम कैसे उसको देख सकते हैं, लुक कर सकते, फील कर सकते बच्चे की कंडीशंस को। इन्वेस्टिगेशंस के अंदर हमारा इन्वेस्टिगेशन कल्चर होता है, स्वैब रेक्टल फॉर कल्चर, यानी हम स्टूल का इसका सैंपल लेंगे और उसको हम क्या करवाएंगे, कल्चर करवाएंगे। किस लिए? एजेंट को देखने के लिए कि इसके अंदर कौन सा एजेंट है जो इसको इन्फेक्टेड किया है। एजेंट कई प्रकार के हो सकते हैं, ठीक है। और, और भी तरीके के हम डिफरेंट डायग्नोसिस करवा सकते हैं, जिसके अंदर एमोबियासिस हो गया, अल्सरेटिव कोलाइटिस के बारे में, क्रोन्स डिजीज़ के बारे में, इस्चेमिक कोलाइटिस, डायवर्टिकुलाइटिस, है ना, कैरिसिनोमा कोलोन्स, यानी ऐसी कोई कंडीशन तो नहीं है। इन सब के लिए भी हम क्या करवा सकते हैं, इन्वेस्टिगेशन करवा सकते हैं, लेकिन इन सब पर हम फोकस नहीं करेंगे क्योंकि हम सिर्फ सेगिला के बारे में इन्वेस्टिगेशन कराने की यहाँ पर मोस्ट प्रायोरिटी देंगे। क्या कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं अगर किसी बच्चे को Dysentery हुआ है तो उसको क्या कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं? देखिए, अंदर जो लार्ज इंटेस्टाइन है उसकी वाल रप्चर हुई है तो ऐसे बच्चे को इंटेस्टाइनल हेमोरेज हो सकता है और होता भी है। परफोरेशन हो सकता है। परफोरेशन मतलब अंदर की लेयर परफोरेट हो जाती है। जैसे हमारी स्किन को हम काफ़ी समय तक अगर आ, हमारे पैर, जिस कई बार हम क्या करते हैं कि हमारे हाथ को या पैर को काफ़ी लंबे समय तक हम पानी के अंदर डाल देते, वापस निकालते, तो स्किन एक तरीके से फूल जाती है ना, तो इस तरीके की कंडीशंस इंटेस्टाइन के अंदर भी हो जाती है और उसको हम परफोरेशंस बोलेंगे। ये इन्फ्लामेशन की वजह से होता है। पेरिटोनाइटिस हो सकता है। पेरिटोनाइटिस कब होगा? यानी ये लार्ज इंटेस्टाइन है और ये इसके अंदर इन्फेक्शन बढ़ता हुआ बढ़ता हुआ इतना बढ़ गया कि वो इसकी दीवार को क्रॉस कर गया, तो क्या होगा, जो पेरिटोनियम कैविटी है उसके अंदर इन्फेक्शन चला जाएगा और इन्फेक्शन चला जाएगा तो उसको हम उस कंडीशन को हम पेरिटोनाइटिस बोल देंगे। प्रोलैप्स रेक्टम, रेक्टम्स का प्रोलैप्स हो सकता है, रेक्टम बाहर की साइड निकल सकता है, बार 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 हम प्रेशर लगा रहे हैं तो ऐसी कंडीशन की वजह से रेक्टम का प्रोलैप्स भी हो सकता है। अर्थराइटिस भी हो सकता है। अर्थराइटिस ये से, जो सेजिला जो बैक्टीरिया होता है इससे इसका आपस में इंटरक्रक्शन होता है अर्थराइटिस का, जो जॉइंट पेन वगैरह ये सब होता है, तो अर्थराइटिस भी हो सकता है। डिहाइड्रेशन तो होता ही है, ये नॉर्मल कॉम्प्लिकेशन है।
आर्थराइटिस जब होता है जब एक लंबे समय तक ये इन्फेक्शन चलता रहता है, इसको ट्रीट नहीं करवाया गया तो। नेक्स्ट हम ट्रीटमेंट की बात कर लेते हैं कि क्या ट्रीटमेंट हम इसको करेंगे, क्या मैनेजमेंट हम करेंगे। तो सबसे पहले तो हम नर्सिंग मैनेजमेंट के बारे में बात करते हैं कि ऐसा बच्चा है जो Dysentery से पीड़ित है तो उसका क्या नर्सिंग मैनेजमेंट रहेगा। Admit for various nursing care care यानी अलग अलग प्रकार की नर्सिंग केयर है, और ऐसी नर्सिंग केयर जो बैरियर का काम करती हो यानी इन्फेक्शन को रोकती हो, तो उसके लिए हम उसको एडमिट करेंगे। कंप्लीट रेस्ट हम उसको देंगे, बच्चों के देंगे कंप्लीट रेस्ट देंगे। डाइट की हम बात करें तो सॉफ्ट डाइट देंगे, सॉफ्ट डाइट देंगे क्योंकि अगर हार्ड डाइट देते हैं तो पहले से इंटेस्टाइन के अंदर परफोरेशन हो चुका है, इन्फ्लामेशन है, बच्चा उसको इनेबल रहेगा डाइजेस्ट करने के लिए। फ्लूइड डाइट देंगे उसको, लेस फाइबर डाइट देंगे। फ्लूइड डाइट क्यों दे रहे? क्योंकि बच्चा डिहाइड्रेशन से जूझ रहा है, इसलिए हम उसको फ्लूइड को क्या कर देंगे, इंटेक को बढ़ा देंगे। इसके अलावा इन्फ्यूजन के द्वारा भी हम उसको बच्चों को इलेक्ट्रोलाइट जो इम्बैलेंस हो रहा है उसको बैलेंस करने के लिए इन्फ्यूजन के द्वारा R L, D N S है ना, डी फाइव, मेट्रोजेल, जो भी डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करेगा हम दे सकते हैं। मेडिकल मैनेजमेंट की अगर हम बात करें तो मेडिकेशंस की हम बात कर लेते हैं तो बच्चों को ओ आर एस देंगे। क्या देंगे? ओ आर एस देंगे। ओ आर एस क्या करेगा? इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस करेगा। एंटीबायोटिक्स देंगे। एंटीबायोटिक्स में एम्पिसिलिन हो गया, आ, इसमें डोजेज को कैलकुलेटेड करके बताया गया है कि बच्चे के अंदर एक सौ पच्चीस एम जी हम पर फाइव एम एल के हिसाब से हम दे सकते हैं। इसके अलावा कोट्राइमोक्साजोल या मेट्रोनिडाजोल ये भी हम दे सकते हैं टैबलेट फॉर्म में और बोतल फॉर्म दोनों में आता है। नेक्स्ट सेफेलोस्पोरिन ये भी हम दे सकते हैं, है ना, सेफेलेक्सिन या सेफामेंडाडोल, ये सब क्या करेंगे, ये बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकेंगे, एंटीबायोटिक्स है ना। नेक्स्ट सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट करेंगे, अगर पेन हो रहा है तो पेन की दवाई देंगे, फीवर हो रहा है तो फीवर की दवाई देंगे, ऐसे करके हम सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट करेंगे। कुछ हेल्थ एजुकेशन से जब बच्चा ठीक हो गया दवाइयों से, हमारे पास एडमिट था, अभी बच्चा ठीक हो गया, हम उसको घर भेजना चाह रहे हैं, उसका हम डिस्चार्ज करना चाह रहे हैं, तो हम कुछ हेल्थ एजुकेशंस देंगे। हेल्थ एजुकेशंस के अंदर पर्सनल हाइजीन के बारे में हम बच्चे को बता सकते हैं, बच्चे के जो अटेंडर्स हैं, माता पिता हैं, उनको बता सकते हैं। इन्वायरमेंटल हाइजीन, घर की साफ़ सफाई रखे, घर में खाने पीने के बर्तनों को सही रखे, है ना। इन्फेक्टेड वाटर या इन्फेक्टेड फूड का उपयोग नहीं करना है। फूड सेंसेशंस के बारे में हम उनको बता देंगे। प्यूरिफिकेशंस वाटर को किस तरीके से गर्म करके पीना है, आरओ का पानी पीना है, या कैसे किस तरीके से प्यूरिफिकेशंस कर सकते हो, उस सब के बारे में हम बता देंगे। इसके अलावा फूड हैंडलाइन केयर के बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेंगे माता पिता से कि किस प्रकार से जो खाना है उसको हम केयर कर सकते हैं, किस प्रकार से उसको हम एक स्टोरेज कर सकते हैं।
कभी भी कच्चा खाना नहीं खाना है, कंप्लीट कुकिंग के बारे में बताएंगे, क्योंकि जो कच्चा खाना होता है, मीट वगैरह होता है या फिर कोई ऐसी वेजिटेबल्स होती है कहीं जो अगर कच्ची खाने खाते हैं, बैक्टीरिया प्रेजेंट है, तो उसकी वजह से भी इन्फेक्शंस हो सकता है। तो इस प्रकार से हम बच्चों को बताएंगे। प्रोग्नोसिस की बात करें तो अगर अर्ली ट्रीटमेंट किसी भी चीज़ का कर देंगे, प्रोग्नोसिस मतलब कि किस प्रकार से बच्चों को जल्दी जल्दी सही किया है, तो इसके प्रोग्नोसिस को जैसे अर्ली ट्रीटमेंट अगर हमने कर दिया है तो हम प्रिवेंट कर सकते हैं कॉम्प्लिकेशंस को और बच्चे की लाइफ को सेव कर सकते हैं। कॉमन मोर्टेलिटी इन्फेंट के अंदर होती है इसकी वजह से, क्योंकि बच्चे के अंदर होगा तो सबसे पहले इन्फेंट आता है जिसको सबसे कम इम्यूनिटी और सबसे कम इंटेस्टाइन उसका मैच्योर होता है ऐसे इन्फेक्शंस को कोप करने के लिए या सहने के लिए, क्योंकि उसका इम्यूनिटी रेस्पॉन्स है वो भी थोड़ा सा कम रहता है। और हाँ, दूसरा बात, अगर किसी का न्यूट्रिशन सही नहीं है, न्यूट्रिशन सही नहीं है तो उसका इम्यूनिटी भी सही नहीं होगा और इन्फेक्शन होने के चांस ज़्यादा बनते हैं। Thank you for joining.